मैं हूँ कीरन और ब्यूटिफुल हमेशा हिंदी चानल में आपका स्वाकत है आज मैं आपको साथ दिन में खुटनों के दर्द में कैसे छुटकारा पाए वो बताने वाली हूँ ये सारे जो टिप्स में आज आपको बताने वाली हूँ ये सारे टिप्स घरेलू है और इन घरेलू उपाईों से आप अपनी गुटनों का दर्थ ठीक कर सकते हैं तो आईए देखते हैं पान से छे खजूर को रात में पानी में भीगोए सुबा उठने के बाद खाली पेट खजूर को खाए और जिस पानी में खजूर भीगोए थे वो पानी पी ले इससे दिन में दो बार तीन बार घुटने की मालिश करें इससे आपके घुटनों का दर्थ जल्दी ठीक हो जाएगा और आपको काफी राहत मिलेगी घुटनों के दर्थ के लिए काली मिर्ज भी बड़ी उप्योगी है अगर आप घुटनों के दर्थ से परिशान है तो तील के तेल में काली मिर्ज पाउडर मिलाए और इस तेल को थोड़ा गरम करें तेल के गुझगुझा होने पर उस तेल से घुटनों को धीरे-धीरे मालिश करें इससे गुटनों का दर्द गुटनों की जो सुजन है इन सब से आपको छुटकारा मिलेगा रोज अक्रोड खाने से और पेरों की उंगलियों की मालिश करने से भी गुटनों के दर्द में अराम मिलता है और सरसो के तेल से घुटनों की मालिश करने से भी घुटनों का दर्थ ठीक हो जाता है दालचीनी के पाउडर में थोड़े से पानी को मिला कर उसका पेस पनाए इस पेस से घुटने को धीरे धीरे मालिश करे ऐसा 5-7 दिन तक करे और ऐसा नियमित रूप से करने से आपकी हड़िया मजबूत हो जाएंगी और जोडों का दर्थ भाग जाएगा ये काफी सरल उपाय है एक बार जरूर करे एक चमच मेथी के बीच के पाउडर और अरदे चमच हल्दी को गरम दूद में मिलाए और इस दूद को रोज पिये इससे आपका गुटने का दर्थ भाग जाएगा और आपको पहले से काफी अराम मिलेगा तो ये सारे उपाय थे गुटनों के दर्थ को साथ दिन में छुटकारा पाने के लिए सो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपने मेरे चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब करें ये वीडियो को लाइक करें और ये वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ भी फेस्पूक और ट्विटर पे सोशल नेटवरकिंग साइट पे शेयर कर सकते हैं ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों